एक रुपया, दो रुपया, पाँच रुपया, कभी सिक्के तो कभी छोटे बड़े नोट, सब इसमें धीरे धीरे जमा होते जाते हैं। फिर जब कभी हमें कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो इस गुल्लक की बचत का उपयोग कर लेते हैं। हमारी यह धरती भी इसी तरह की खूब बड़ी गुल्लक है। मिट्टी की बनी इस विशाल गुल्लक में प्रकृति वर्षा के मौसम में खूब पानी बरसाती है। बच्चों, जब आपको कोई भी, चाहे वह एक रुपया हो, दो रुपया हो, पाँच रुपया हो, या सिक्का हो, या नोट हो, तो आप लोग क्या करते हो? उसे गुल्लक में जमा करते जाते हो। और जब कभी भी किसी चीज़ की ज़रूरत होती है तो हम क्या करते हैं कि गुल्लक से कुछ पैसे निकाल लेते हैं। तो जिस तरह से आपके गुल्लक रहती है पैसों वाली, उसी तरह से ये बड़ी सी जो हमारी धरती है ना, वह भी एक गुल्लक के समान है और यह मिट्टी से बनी है। और इसमें क्या होता है, जो वर्षा होती है उससे इसमें खूब सारा पानी भर जाता है। तब रुपयों से भी कई गुना कीमती इस वर्षा को हमें इस बड़ी गुल्लक में जमा कर लेना चाहिए। हमारे गांव में, शहर में जो छोटे बड़े तालाब, झील आदि हैं, वे धरती की गुल्लक में पानी भरने का काम करते हैं। इनमें जमा पानी जमीन के नीचे छिपे जल के भंडार में धीरे धीरे रिस कर छन कर जा मिलता है। बच्चों, वर्षा या पानी हमारे लिए बहुत ही कीमती है, इन पैसों से भी कीमती। तो इस जल, जो वर्षा का जल है, वह क्या होता है कि हमें तालाब और झील और नदी में इकट्ठे कर देना चाहिए। मतलब वह इकट्ठा होता है नदी और तालाब में, और इस तरह से जो जमा पानी रहता है वह नीचे जल के भंडार में धीरे धीरे रिस कर अर्थात अपने आप बाहर टपकते टपकने लगता है और छन कर अर्थात महीन छिद्रों में से नीचे गिरने लगता है और बिल्कुल नीचे जा कर के वह पानी धरती के अंदर जमा हो जाता है। इससे हमारा भूजल भंडार समृद्ध हो जाता है। पानी का यह खजाना हमें दिखता नहीं, लेकिन इसी खजाने से हम बरसात का मौसम बीत जाने के बाद पूरे साल भर तक अपने उपयोग के लिए घर में, खेतों में, पाठशाला में पानी निकाल सकते हैं।
तो बच्चों, धरती के नीचे जो जमा होते जाता है जल, उसे ही हम भूजल भंडार कहते हैं, जो अत्यधिक गहराई में पानी जमा हो जाता है। और समृद्ध होना यानी इससे बढ़ता है, पानी क्या होता है, बढ़ता जाता है, इस पानी का स्तर बढ़ जाता है। तो इस तरह से जो ये पानी का खजाना है वह अंदर ही अंदर पूरा जमा होते जाता है, जो हमें दिखाई नहीं देता है। और अगर ये बरसात का मौसम बीत भी जाता है तो हम इसे अपने उपयोग के लिए घर में, खेत में और पाठशाला में पानी निकाल सकते हैं। कैसे? जैसे टेप नल लगा करके, बोर करवा करके, इससे हम लोग क्या करते हैं, नल का खुदाई करवाते हैं और उसको हम सभी उपयोग करते हैं। लेकिन एक दौर ऐसा भी आया जब हम लोग इस छिपे खजाने का महत्व भूल गए और ज़मीन के लालच में हमने अपने तालाबों को कचरे से पाट कर समतल बना दिया। देखते ही देखते इन पर तो कहीं मकान, कहीं बाजार, स्टेडियम और सिनेमा आदि खड़े हो गए। बच्चों, ज़मीन के लालच में हमने अपने सारे तालाब को कचरों से पाट दिया और उसे समतल कर दिया और कहीं पर मकान, स्टेडियम और सिनेमा बना लिया और अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार लिया, यानी अपना ही नुकसान कर लिया। इस बड़ी गलती की सज़ा अब हम सबको मिल रही है। गर्मी के दिनों में हमारे नल सूख जाते हैं और बरसात के दिनों में हमारी बस्तियाँ डूबने लगती हैं। इसीलिए यदि हमें अकाल और बाढ़ से बचना है तो अपने आसपास के जल स्रोतों की, तालाबों की और नदियों आदि की रखवाली अच्छे ढंग से करनी पड़ेगी। जल चक्र हम ठीक से समझें, जब बरसात हो तो उसे थाम लें। बच्चों, इस तरह से हम यदि उस तालाब को कचरों से पाट देंगे या वहाँ पर स्टेडियम या बाज़ार बना लेंगे तो हमारा ही नुकसान है। और इस प्रकार से गर्मी के दिनों में हमारे नल सूख जाएँगे और बरसात के दिनों में क्या होगा, बस्तियाँ डूबने लगेंगी। इसीलिए हमें अकाल और बाढ़ से बचने के लिए इन सभी तालाबों और नदियों की रखवाली अच्छे ढंग से करनी पड़ेगी और हमें ज़्यादा से ज़्यादा तालाब और नदी की सुरक्षा करनी पड़ेगी और साफ़ सफाई करनी पड़ेगी।
अपना भूजल भंडार सुरक्षित रखें, अपनी गुल्लक भरते रहें, तभी हमें ज़रूरत के समय पानी के कोई कमी नहीं आएगी। यदि हमने जल चक्र का ठीक उपयोग नहीं किया तो हम पानी के चक्कर में फंसते चले जाएँगे। बच्चों, यदि हम चाहते हैं कि कभी भी हमें बाढ़ और अकाल का सामना ना करना पड़े तो हमें अपना भूजल भंडार सुरक्षित रखना पड़ेगा और अपनी गुल्लक भरते रहें, अर्थात हमें अपने नदी, नालों, तालाब की सुरक्षा करनी चाहिए ताकि भविष्य में हमें कभी भी पानी की कोई कमी महसूस ना हो या कमी ना आए। तो बच्चों, अब आप लोग समझ ही गए होंगे कि हमें किस प्रकार से पानी का उपयोग या इस्तेमाल करना चाहिए। तो बच्चों, आप सब सभी समझ ही गए होंगे कि पानी हमारे लिए बहुत ही अनमोल है। तो आप सभी इस वीडियो को पुनः देखें और समझें। इससे संबंधित प्रश्नोत्तर आपको भेजे जाएँगे। तब तक आप वीडियो को ध्यान से देखें। धन्यवाद बच्चों।